नमस्कार साथियों डॉक्टर रुमंखना उम्योपेथि क्लिनिक के इस प्रोग्राम में आपका एक बार फिर से स्वागत है साथियों हमारे सरीर को पोषण की आवसकता होती है यहाँ एक सत्थ है और दूसरा सबसे बड़ा सत्थ यह है कि हम लोग पोषण में सरीर के लिए तरह तरह का खान पान के पदार ढूनते हैं उनको कहीं से पाना चाहते हैं समस्या इस बात में यह आती है कि इतने तरह के आहार आपको मालूम पढ़ जाते हैं खाने के लिए कि किसी से कुछ होता है पोषण किसी से कुछ पोषण मिलता है किसी से विटामिन मिलता है किसी से कैल्शियम किसी से आयरेन किसी से जिंग किसी से पोटेशियम इस तरह इतनी आपके सामने तथे रख दिये जाते हैं कि ultimately होता यह है कि कुछ भी नहीं खाते उन में से और जैसे गाड़ी चल रही है वैसे चलती रहती है हम आपको बताएंगे साथ यह इस वीडियो में एक ऐसा खाने का पदार्थ एक ऐसी खाने की सब्जी जो संपूर्ण आहार है उसको खाने के बाद आपके सरीर में किसी भी चीज की कमी नहीं होगी यह लगभग निश्चित है क्योंकि यहां बहुत जरूरी है हम लोग इस बात को काउंटर करने के लिए तमाम प्रोटीन पाउडर बजार से खरीद के लाते हैं तमाम सप्लीमेंट खरीद के लाते हैं यहां जानते हुए भी जो कुदरत ने हमको दिया है उससे उपर जो हम बाजार से 14-15 सब का डिब्बा खरीद के ला रहे हैं वो उसका नाम मात्र पोसंड भी नहीं दे सकता और अगर आपको सला दी जाए एक ऐसी सब्जी की जो आपके बाजार में आपके घर के बगल में उपलब्द है आपके घर के करीब उपलब्द है जिसको और वो सस्ती सब्जियों में है मैं 500 रुपए की ब्राकली की बात नहीं कर रहा हूँ वहाँ सस्ती सब्जियों में है लेकिन हम लोगों को मालूम ना होने के कारण उसकी जानकारी ना होने के कारण हम उसको सेवन से रह जाते हैं बहुत बड़ा कुदरत का फायदा है उससे हम बच आते हैं हम आपको बताएंगे ऐसी सब्जी जो आपके पडोस में उपलब्ध है और जो जिसका की आईरवेद में सर्वोत्तम इस्थान है जी हाँ अब चलते हैं साथियों उस सफर पे जिसक पे आपको बताते हैं ऐसी आपके सरीर को पोसण करने वाला संपून आहार जो कि एक चीज आपके पूरे खान पान को सप्लीमेंट कर देगी और आपको दूसरी चीज की जरुवत नहीं पड़ेगी कुद्रत के सकरिश्में से अभी हम आप हमें भी जब तक नहीं मालूम था तब तक हम भी और अगर आपको नहीं मालूम हो तो आप भी अभी तक इस से दूर रह पा रहे हैं पहुत साथियों अद्बू सब्जी है जिसको का नाम है सहजन सहजन यानी मुनगा सहजन अईसी सब्जी यह साथियों ऐसा या एक बनसपती है जिसका की फली पत्ती उसका बार्क उसका हर चीज फल फल अपके काम आती है हम आपको बताते हैं साथियों इसके विशय में एक ऐसा तथे जो आपको यहाँ जानने को मजबूर कर देखा कि वास्तब में यहाँ complete food है सहजन में साथियों जो सहजन का फल होता है इसमें गाजर से चार गुना ज़्यादा विटामिन A होता है जी हाँ गाजर से चार गुना ज़्यादा विटामिन A इसमें पाया जाता है सहजन में दूद से साथ गुना ज़्यादा कैल्शियम पाया जाता है सहजन में दही से चार गुना ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है सहजन में संत्रे से 7 गुना ज्यादा विटामिन C पाये जाता है और सहजन में केले से 3 गुना ज्यादा पोटेसियम पाये जाता है जिस बनस्पती में इतना ज्यादा पोसक तत्व हो जो की गाजर से ज्यादा जिसमें की विटामिन A पाये जाए संत्रे से ज्यादा विटामिन C पाये जाए दही से ज्यादा पोटेसियम पाये जाए दूस से ज्यादा केले से ज्यादा पोटेसियम पाये जाए तो ऐसे फल को साइध हम लोग आज तक नजर अंदाश करते रहे हैं साइजन की सब्जी सातियों मैं लखनो से आपको बात कर रहा हूँ यहां 20 रुपए किलो यहां सब्जी मिलती है और इसका खरिदार कोई नहीं है सब्जी वालों ने आज सब्जी लाने से बंद कर दिया क्योंकि इसके बारे में ना कोई जानता है ना इसका खर्टार है लेकिन जो मैंने अभी आपको सदी बताई मुझे लगता है कि यह तथ्थ से ज़्यादा आपको जानकारी की ज़रुरत नहीं है सहजन साथियों जोडों के दर्द में बहुत लाबकारी होता है आपके टीशू के रिजिमनेशन में बहुत लाबकारी होता है इसकिन को टाइट करता है कोलजन का डिस्टरप्शन को बंद करता है आपके कैल्शियम का बहुत अच्छा सप्लिमेंट है आपके kidney troubles का बहुत अच्छा supplement है यहाँ आपके गुर्दे में पत्री नी पढ़ने देता है पित्ते में पत्री नी पढ़ने देता है और अगर कोई पत्री गुर्दे में आई है या पिसाप की नली में है तो इसको यहाँ तोड़ के निकाल देता है सैजन वाफ़ल है जो आपको उर्दा देता है ताकत देता है इस तरह इसके तमाम इस्तमाले साथियों तो आप और आपका परिवार आपका बच्चा इससे वंचितना रहे मैं यह चाहता हूँ सैजन वे साथियों गोंद भी पाय जाता है जो आपको आर्थराइटीज होने से रोकता है भविस की जो आर्थराइटीज जो की लगबख हर व्यक्ति को इंदुस्तान में इस वकत होने वाली है इस फल के सेवन से रुख जाएगी यह लगबख निश्चित है ऐसा अचूक नुसका साथियों ऐसी यह चूक सब्जी आप बताएएगा हमको आप आज तक इसका इस्तमाल करें हैं की नहीं अब हम बताते हैं साथियों आपको इसका सूप त्यार करने का घरेलून उसका एक डॉक्टर होने के हिसाब से हमारा यह काम नहीं है कि हम आपको सूप बनाना बताएं लेकिन क्योंकि एक बहुत चमतकारिक सब्जी की बात हुई है तो उसके बिशह में आपको इस्तमाल करना बता देना भी इस पॉइंट पे उचित है इसका सूप साथियों सहजन यानि मुनगे का सूप बनाने के लिए आपको कुछ बहुत ज़्यादा नहीं करना है आपको दो गलास पानी लेना है उसको एक सौसर में यानि भगोने में डाल लेना है उस पानी को हीट कर लेना है गरम कर लेना है जब पानी खौलने लगे तो यहां जो कटा हुआ सहचन का फल है इसको आपको महिन महिन काटके उस पानी में डाल देना है जब आपका यहां दो ग्लास का पानी एक ग्लास रह जाए यानि पानी आधा रह जाए तो आपको इसको गैस से उताल लेना है flame से उतार लेना है इसको थोड़ा सा cool कर देना है और जब ये थोड़ा cool हो जाए तो इसमें आपको थोड़ा सा नमक और शहेट डालके इस सूप को पी लेना है आपको इससे बहुत लाब होगा आपकी skin में लाब होगा आपका collagen protein जो है उसका destruction खतम होगा आपके जोडों के दर्थ में आराम होगा या जॉइंट्स की मोबिलिटी बहुत अच्छी होगी आपका पेट बिलकुल सही साफ हो जाएगा आपकी चेरे पे चमक आ जाएगी अगर आपके पेट में या बच्चों के पेट में कीड़े हैं वहाँ इसके सेवन से निकल जाएंगे इसमें साथियों एक तत्थ मैं और बताता हूँ जो ये सहजन का फल होता है इसमें ओली कैसिक पाया जाता है जो की monosaturated fatty acid है और आपके सरीर के लिए बहुत अच्छा है बहुत लाबकारी है तो यहाँ जो ओली कैसिड है यहाँ आपको बहुत काम करेगा monosaturated fatty acid है इस तरह के तमाम उसद ये गूर सेजन में पाय जाते हैं इसलिए मैं आपसे चाहूंगा कि जो ये आप बाहर से protein के powder के डबे खरीद के लाते हैं डिटेर हजार, दोदो हजार, तहड़ाई हजार, चरचर हजार रुपई के यहाँ पैसा आप बचाएं क्योंकि उसमें कुछ ज़्यादा नहीं है आप भी जानते होंगे जब आप किसी सबजी को फल को कहा जाता है कि आप अगर उसे पहले से काट के रख दो तो उसके सारे बिटामिनों नश्ट हो जाते हैं तो फिर आप ये कैसे समझ सकते हैं कि 6 महीने पुराना जो कोई डबा है, protein का powder है उसमें वो गुर्ण मौजूद होंगे गुर्ण उसमें हो सकते हैं लेकिन वहाँ गुर्ण आपके body को digest करेंगे ये कैसे समझ इसकी संभावना इससे कम है कि आप ताजी फल को काट के जब आप उसकी सूप तियार करते हैं उससे उसमें फाइदे की संभावना कम है आप इसको करिएगा साथी और हमको कमेंट पोर्शन में लिखके बताईएगा कि आपको लाब हुआ की नहीं उस चमतकारिक आउसदी से जिसमें की गाजर से ज़्यादा विटामिन ए है संत्रे से कई गुना ज़्यादा विटामिन सी है दूस से कई गुना ज़्यादा कैल्शियम है केले से कई गुना ज़्यादा पोटेशियम है और दही से कहीं ज़्यादा प्रोटीन है ऐसा अद्बुतनुसका है ये साथियो इसको करिएगा हमको कमेंट पोर्शन में लिखके बताईएगा आपकी उर्जा बढ़े इसको लेने के बाद की नहीं मन में कोई क्वेरी हो साथियो तो हमारा वाटसैप नंबर नोटिफिशन पैनल में दिया है आप अपनी क्वेरी को हमको वाटसैप कर सकते हैं हमें आपके सवाल का जवाब देने में प्रसंता होगी निवेदाने साथियो वीडियो गर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा अपने चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन क्लिक करके यो ही हमारे साथ दिल से जुड़े रहिएगा आपका साथियों इतनी देर हमारे साथ रहने के लिए साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर उमंग घन्ना हुमियोपेटिक क्लिनिक ये कामना करता है कि आपका जो मेहनत का पैसा है यहाँ इस तरह बरबाद न होके आपके बच्चों की पढ़ाई में तालीम में लगे और जो आपके सरीर और आपके बच्चों के सरीर में पोसण की कमी आज के दौर में वहाँ कुदरती खानपान जैसे कि आज सहजन यानि मुनगा के बारे में बताया गया ऐसी चीजों से आपका खानपान पूरा हो धन्यवाद पागो दौरा झाल के बागो के बारे में अजाई में 1-2 बिल्स प्रफ़े सिस्टर्पर और टत प्सक्षण Vivbat यानि में घ्थ decisions बारे मेंचे भ asymm송, झारे में दो wygląda प्रें में जैसे कि आपके एे वाहाँ कमी से आपके हिंए, यह खकिक में ढ़μεर दूरा पके चक हम प्यान के औिक नजगरा के नजगरे उलीघटा फुलेट स्टने में लिग एप जब केरे लिए गपरि नजगरे में जब के सबस्केशा ली मैं जब कहों जब हम थाजरा कम प्रूप में गुछरा का लिए बाल गुजा, और भेसमे ये गजगरे पाली प्रूब टूब